तो बहुत दिनों से मैंने वीडियो नहीं डाला है मैं फिलाल गाव आया हूँ तो अभी टेक्निकल प्रोड़क्स के नहीं कह सकते तो कुछ वीडियो बनाया जाए यह मेरे गाव का घर यहां पर अभी मैं अपने बगीछे में कड़ा हूँ यह मेरा चोटासा बजिचा है तीछे गेट है जहां से एंट्री होती है यहां पर आपको बहुत सारी चीज़ दिखेंगी आम के पेड़ जामूल के पेड़ इसके बाद यह है मेरा धर तीछे दिख रहा है आपको बाहर करने जहारा दिखाता हूं तो यहां से स्टार्ट होता है यहां पर एक फौरश्टी सड़क है अप देख सेथे जोंए में सड़क bulan है हमारा गेट इस तरफ यह गेट से एंट्री है पिर जब अंदर आते हैं तो यहां से आपको गरी दिखता है पूरा आपके वह एंड़ पंप है वेरी देवल वाला जो रोले गज़ता खाड़ा था तो एक एंट्रेंस है इसके बाद यहां प्याप आएंगे तो यह दूसरे साइट से प्रेंट्रेंस है कि दो एंट्रेंस है अब देख सकते हैं अच्छा थै अब इस दूबर के नौबज रहा है अप्रेचर कुछ 34 डिग्री है आज थोड़ा तापमान कम है और आज का दिन ही थोड़ा बीजी भी है इलेक्शन का दिन है लास्ट वीज इलेक्शन यहां पर मेरा मीटर लगा है तो चलिए एंट्री करते हैं यह मैं अंदर आ गया हू ज़िए एक बरामदा है और इस तरफ कर अब आज है तो इस तरफ भी हमारे साइकल करी है यह के लुब है गेस्ट्रूम आप बोल सकते हैं यह यह लाव नाल्मन है यहां पर होली की गई है यह हमारा गेस्ट्रूम है लेंडो फैन सब लगा हुआ है तो यहां से हम निकलते हैं तो उसके बाद यह भी काम किया है फर्श का यहां पर कुलर लगा यह हमारा दोस्ता के स्पूम है तो यहां पर कमिश्मी किया गया है यह पुराने जमाने आपके अलमारियां होती है इस तरीके से इसको बनाया गया है अब अंदर जाने के भी दो रास्ते में एक यह जो दूसरा रास्ता है वो इस तरफ से है आपको यह है दूसरा रास्ता यहां से आप सीड़ी पे जा सकते हैं चत पे जाने का रास्ता है यह सीड़ी वाला कमरा है इसके बाद हम अंदर आते हैं यह हमारा आगर आपको देख सकता है यह रिस्टानल है यह अंदर भी एक एंट्वाम पर है वो बात्रूम है इसके बाद यह हमारा कमरा इसके बाद आते हम यह किच्छन है यहां पर ममनी खाना बना रही है किच्छन अभी बना रहा है अजया इसके बनावाट है इसके बनावाट है यह अब परिच्छन ने के लिए और इदिवाल में बनाया गया है यहां पर भी दूश्क कमरा है वाइफा कमरा है जहां पर फूजर रखना में अल्मारी है रखने के लिए समान तो यहां पर बड़ा से बखसा है जो बखसे है छोटी से विंडो है तो इस तरीके से हैं कुछ कि लालू पर दूप है इतना कुछ पता नहीं चलेगा जहां से हम जा सकते हैं उपर इस तरफ मंदिर है यह पुरा खेत है तो मेरा घड़े वह खेत महीं बना है इस चत काफी बड़ा है आप देख सकते हैं कि आप में पानी चाहिए कि पानी डाल रहे हैं तो विदिर विरे सब लोग अपना जो गाव में बुआ ही चालू हुआ जाएगी धान की तो आश्या करता हो यह वीडियो आपको पसंद आया होगा कि काफी किनों से मैंने वीडियो नहीं डाना था और कुछ टेक्निकल था नह कि आपने गाओ के घर का यह वीडियो बनाए जाए तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रू बताना कमेंट में उन्ते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्याएगा